Welcome back to the Saamajik Guru channel. आज हम करने जा रहे हैं Class 7th के Maths का Practice Paper 1, जो कि Nov 2023 के आपके बायो मंथली टेस्ट के लिए है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसी तरीके की और भी वीडियोस के लिए जो है वो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो देखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं हम लोग कि हमारा पेपर पैटर्न जो है वो किस तरीके का होने वाला है। करने के लिए हमें जो टाइमिंग दी जाएगी वो 40 मिनट्स की दी जाएगी और पेपर हमारा 20 मार्क्स का होगा, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो पार्ट ए है, जिसमें आपको एक एक नंबर के क्वेश्चंस जो है वो दिए गए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो यहाँ पर आपसे पूछा गया है, a triangle can have two, एक ट्राइंगल है उसके दो जो है वो किस तरीके के एंगल जो है वो हो सकते हैं, तो दो एक्यूट एंगल हो सकते हैं, ठीक है, एक्यूट एंगल्स कैसे? अब ये एक ट्राइंगल है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है अगर ये, ये मान के चलते हैं अगर ये 70 डिग्री का है, ठीक है, वन एक जो ट्राइंगल है उसका सम कितना होता है 180 डिग्री, ठीक है। अगर ये 80 डिग्री का है, ठीक है, तो इस हिसाब से यहाँ पर भी जो है वो यहाँ पे अब 100 बच गया हमारे पास, है ना, क्योंकि 80 माइनस हो गया, तो ये या तो 45 का हो सकता है, ठीक है, या ये दोनों ही 50-50 के हो सकते हैं, इस तरीके से होगा। तो ये टोटल जो है सम 180 डिग्री का होता है। कि एक ट्राइंगल में दो एक्यूट एंगल हो सकते हैं, ऑब्ट्यूज एंगल क्यों नहीं हो सकता? ऑब्ट्यूज एंगल कौन से होते हैं जो 90 डिग्री से ज्यादा का हो, है ना। तो मान के चलते हैं हमारे पास कि 91 डिग्री का एक एंगल हो गया, दूसरा भी, क्योंकि दोनों जो है, है ना, ऑब्ट्यूज है, तो 91 का मान के चलते हैं, तो थर्ड एंगल भी होगा हमारे पास यहाँ पर, ठीक है। अभी मैं सिर्फ अगर 91 91 को प्लस करूं तो ये कितना हो जाएगा 182, जबकि एक ट्राइंगल का सम जो है वो कितना होता है 180 डिग्री होता है, तो ऑब्ट्यूज एंगल हो नहीं सकता। इसी तरीके से राइट एंगल भी नहीं हो सकता, 90 डिग्री का होता है राइट एंगल, इन दोनों का सम ही 180 डिग्री हो गया, तो थर्ड एंगल हमारा किधर गया, है ना, तो वो भी नहीं हो सकता, इसलिए एक्यूट एंगल जो है वो इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि in a triangle ABC angle A जो है वो 40 डिग्री है, एंगल बी 55 डिग्री है, तो एंगल सी कितना होगा। तो अब जैसे कि हमें पता है कि ट्राइंगल का सम जो होता है वो कितना होता है 180 डिग्री, तो हम यहाँ पे 180 डिग्री लिख देते हैं। एंगल ए जो है वो हमें गिवन है 40 डिग्री, एंगल बी जो है वो 55 डिग्री का है और एंगल सी हमें नहीं पता तो हम एंगल सी लिख देते हैं, ठीक है। इसके बाद 40 डिग्री और 55 डिग्री को प्लस कर देते हैं, ये हो जाएगा 95 डिग्री प्लस में angle C is equal to 180 degree, ठीक है। Angle C is equal to 180 degree minus में 95 डिग्री, तो 180 में से जब 95 माइनस करोगे तो क्या हो जाएगा 85 डिग्री, तो 85 डिग्री यानी कि डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है।
फिर हमसे पूछा गया है वैल्यू ऑफ माइनस फाइव की पावर फोर, उसका वैल्यू जो है वो क्या होगा। तो माइनस फाइव जो है वो फोर टाइम लिखेंगे क्योंकि फोर इसकी पावर है, ठीक है। तो यहाँ पर फोर टाइम लिखेंगे तो देखो माइनस फाइव माइनस फाइव जो है वो ट्वेंटी फाइव बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी minus five minus five twenty five बन जाएगा। ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाता है सिक्स ट्वेंटी फाइव, यानी कि इसका सिक्स ट्वेंटी फाइव जो है वो आंसर होगा, ठीक है। अगला है the coefficient of x in, तो इसमें x का कोएफिशिएंट जो है वो हमें पता करना है। तो दो टर्म्स जो है वो दिए हुए हैं, माइनस फाइव एक्स जेड, तो x का कोएफिशिएंट निकालना है, x को यहाँ से बाहर निकाल दो तो हमारे पास क्या बच गया माइनस फाइव जेड, तो यहाँ पर माइनस फाइव जेड जो है वो x का कोएफिशिएंट है। अगला जो क्वेश्चन हमसे पूछा गया है वो है एरिया ऑफ रेक्टेंगल जो होता है वो साइड इंटू साइड होता है, जो कि बिल्कुल गलत है। एरिया ऑफ रेक्टेंगल जो है वो क्या होता है लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ, ठीक है। अब जो नेक्स्ट जो है ट्रू फॉल्स में पूछा गया है वो है six x square seven x और एन एक्स क्यूब, ये जो है मोनोमियल है, तो मोनोमियल नहीं है। मोनोमियल मतलब जिसमें सिर्फ एक टर्म हो, बट यहाँ पर थ्री टर्म्स है, वन टू थ्री, ठीक है। तो ये जो है वो क्या है ट्राइनोमियल है, मोनोमियल नहीं है, तो जिस वजह से ये भी क्या है फॉल्स है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें आपको बोला गया है वैल्यू जो है वो आपने इसकी फाइंड आउट करनी है। तो बच्चा आपको पता होना चाहिए अगर किसी भी नंबर की जो है वो मतलब कह सकते हो डिग्री जो है वो जीरो है तो वो वन के इक्वल होता है, यानी कि टू की पावर जो है वो जीरो है, थ्री की पावर जीरो है, मल्टीप्लाई फोर की पावर जीरो, तो टू की पावर जीरो जो है वो वन हो गया, थ्री की पावर जीरो भी वन हो गया और फोर की पावर जीरो भी वन हो गया। तो वन को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वन हो जाएगा, फिर वन को वन से करोगे तो वन हो जाएगा। दैट मीन्स कि इसका आंसर जो है वो क्या आ जाएगा वन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सर्क्यूमफ्रेंस ऑफ सर्कल। सर्क्यूमफ्रेंस जो है वो सर्कल का इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो वो होता है आपका टू पाई आर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमसे पूछा गया है वो है दो नंबर का क्वेश्चन, पार्ट बी का है ये। इसमें आपको बोला गया है कि आपने x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ये आपको फिगर जो है वो दी गई है, ठीक है। अब हमें यहाँ पे बच्चों क्या पता है कि जो एक्सटीरियर एंगल होता है वो इंटीरियर के दोनों जो अपोजिट एंगल होते हैं उसके सम के इक्वल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि x plus x is equal to one forty degree, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा ये two x is equal to one forty degree, x is equal to one forty degree को टू से डिवाइड करोगे क्या हो जाएगा सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवेंटी डिग्री हो गया, यानी कि यहाँ पर x जो है वो सेवेंटी डिग्री का हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप अगर रीजन लिखना चाहो तो क्या लिख सकते हो, exterior angles Exterior angles is equal to the sum of the two interior opposite angles, ठीक है। जो एक्सटीरियर एंगल है यानी ये वाला, वो इंटीरियर के जो अपोजिट एंगल है उसके सामने जो भी दो एंगल बन रहे हैं उन दोनों के ऐड के इक्वल होगा। क्लियर हो? देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो हमसे पूछा गया है पार्ट सी से, जिसमें कि हर क्वेश्चन जो है वो फोर मार्क्स का है। इसमें आपको ऑप्शन भी दिया गया है। Identify the terms and their factors. इसमें जो है वो आपने टर्म्स ऑफ फैक्टर्स जो है वो फाइंड आउट करने हैं बाय ट्री डायग्राम। ओके, तो सबसे पहले जो है वो आपने यहाँ पे पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर लिख लेना है, फिर जो थ्री एम एन स्क्वायर जो है यानी कि जो भी आपको टर्म्स दिए गए हैं वो आपने लिख लेने हैं, ठीक है। इसके बाद जो है अब हम इसे स्प्लिट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला जो हमारे पास नंबर हो गया वो कौन सा जो है वो हो गया पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर। उसके बाद आ गया थ्री एम एन स्क्वायर। यहाँ पे मैं प्लस का साइन नहीं लगा रही क्योंकि हर नंबर के आगे प्लस का साइन होता है ऑलरेडी। ये माइनस का है तो यहाँ पर मैं लगा दूंगी minus two P Q R. अब इसको स्प्लिट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, पी दो बारी है, पी स्क्वायर है, ठीक है। इसी तरीके से क्यू जो है वो यहाँ पे दो है, स्क्वायर है तो दो बारी। इसके बाद यहाँ पर जो है वो आपका आ गया थ्री, ये आ गया एम, एन दो बार है तो एन जो है वो दो बारी, ठीक है, क्योंकि स्क्वायर है। इसके बाद यहाँ पे आ गया आपका माइनस टू पी क्यू और ये आ गया आर, ठीक है। तो ये आपका ट्री डायग्राम जो है इसका बनकर तैयार है। इसके बाद जो है आपसे पूछा गया है यहाँ पर कि m की वैल्यू वन है, n की वैल्यू टू है, p की वैल्यू माइनस वन है, तो इस नंबर को ये जो एक्सप्रेशन आपको दिया गया है इसे सॉल्व करना है। तो पहला तरीका है कि आप डायरेक्ट यहीं पे जो है वो आप जो है वो मतलब कि वैल्यू पुट करो और आंसर आ जाएगा, ठीक है। दूसरा है कि आप पहले इसे सॉल्व कर लो उसके बाद वैल्यू पुट कर लो, ठीक है। तो आपको जैसे इजी लगे आप वो कर सकते हो। यहाँ पे जो है हम वैल्यू लिखना शुरू करते हैं। सबसे पहले है टू एम प्लस में थ्री एन माइनस का पी प्लस में सेवन एम माइनस का टू एन, ठीक है। इसके बाद ये टू एम है, ये सेवन एम है, दोनों प्लस का है, seven eight nine, nine M बन गया यहाँ पर हमारे पास। ये थ्री एन प्लस का है, ये माइनस का है, तो थ्री एन में से टू एन माइनस करोगे तो हमारे पास एन बच जाएगा प्लस का, क्योंकि बड़े के आगे प्लस का साइन है, और यहाँ पे माइनस पी, ठीक है। नाइन एम की वैल्यू हमें कितनी दी गई है, वन, एन की वैल्यू कितनी दी गई है टू, माइनस पी की वैल्यू जो है वो मतलब पी की वैल्यू कितनी दी गई है माइनस वन, और माइनस जो है उसके आगे ऑलरेडी था, ठीक है। तो नाइन वन ज़ा नाइन प्लस में टू माइनस माइनस प्लस हो जाएगा प्लस में वन, ठीक है। तो ये कितना हो गया नाइन टेन इलेवन और ट्वेल्व, ठीक है। तो इसका आंसर जो है वो ट्वेल्व आएगा। पहले अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है, हमारी वीडियोस आपके लिए किसी भी तरीके से हेल्पफुल है, तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके का हेल्पफुल कंटेंट अपलोड होता रहता है।
वो है हमारे पास पार्ट डी, छह नंबर का क्वेश्चन है, किसी एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, यानी कि इसमें आपको ऑप्शन दिया गया है। Adjacent side of a parallelogram are 28 centimeter and 45 centimeter and the altitudes on longer side is 18 centimeter. Find the area of the parallelogram. सबसे पहले हम लोग डायग्राम बना लेते हैं, ठीक है। तो जो एडजेसेंट साइड है, ठीक है, ये आपको पास कुछ इस तरीके का जो है वो डायग्राम है, ठीक है। तो ये जो है आपका 28 सेंटीमीटर है, जो बेस है वो 45 सेंटीमीटर का है और इसके ऊपर ही जो है वो ऑल्टीट्यूड जो है वो लॉन्गर साइड पर है, तो इसका ऑल्टीट्यूड जो है वो 18 है, ठीक है। यहाँ पर अब इसको जो है सॉल्व कर लेते हैं। तो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम जो है वो क्या होता है, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम होता है आपका बेस इंटू हाइट। तो बेस जो है वो हमें यहाँ पर पता है जो है वो हमारा 45 है और इसी के ऊपर जो है ऑल्टीट्यूड बना हुआ है जो कि 18 सेंटीमीटर का है, ठीक है। अब क्योंकि एरिया है तो सेंटीमीटर स्क्वायर लिख दिया, 45 और 18 को मल्टीप्लाई किया तो 810 सेंटीमीटर स्क्वायर जो है वो इस पैरेललोग्राम का एरिया हो गया, ठीक है। या तो नेक्स्ट क्वेश्चन को आपने अटेम्प्ट करना है जिसमें बोला गया है कि एक गार्डनर है जो कि सर्कुलर गार्डन पे जो है वो फेंस लगाना चाहता है, ठीक है। उसके पास एक सर्कुलर गार्डन है, उस पर फेंस लगाना चाहता है। इस सर्कुलर गार्डन का जो रेडियस है वो 15 मीटर का है और जो फेंस लगाना चाहता है वो थ्री राउंड ऑफ रोप्स जो है वो लगाना चाहता है। अगर वन मीटर रोप फाइव रुपीज का है तो उसको कितने जो है वो मतलब उसका खर्चा जो है वो कितना आएगा। पाई की वैल्यू हमने थ्री पॉइंट वन फोर लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें रेडियस जो है वो गिवन है, हमारा जो रेडियस है वो कितना है, 15 मीटर का है। जो सर्क्यूमफ्रेंस है, ठीक है, circumference of circular circular garden वो कितना है, वो है हमारे पास टू पाई आर, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया आपके पास टू मल्टीप्लाई पाई की वैल्यू है three point one four into R, radius जो है वो फिफ्टीन है, ठीक है। इसे मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास जो है वो आंसर क्या आएगा, नाइन फोर टू जीरो, ठीक है। पॉइंट दो के बाद है, दो के बाद पॉइंट लगा देंगे तो ये जो है उसका हमारे पास सर्क्यूमफ्रेंस निकल गया, ठीक है। अब इसके बाद जो है वो हमने यहाँ पर क्या करना है, लेंथ ऑफ रोप निकालनी है, ठीक है। तो लेंथ ऑफ रोप जो है वो कित, कितना जो है वो रोप लगेगा इसमें, तो थ्री जो है वो हमने राउंड्स लेने हैं, ठीक है। और उसका सर्क्यूमफ्रेंस जो है वो गार्डन का कह सकते हो 94.20 मीटर है, ठीक है। तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारे पास आ गया 282.6 मीटर, ठीक है। अब कॉस्ट जो है वो फाइंड आउट कर लेते हैं। तो कॉस्ट जो है वो वन मीटर रोप की वो कितने रुपीज है, फाइव रुपीज है। तो कॉस्ट जो है कॉस्ट ऑफ, ठीक है, अब हमारे पास two eight two point six metre जो है वो रोप चाहिए हमें, ठीक है, तो उसके लिए हमने क्या किया, फाइव को two eight two point six से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, तो मल्टीप्लाई करने पर आंसर जो है वो क्या आ जाएगा, वन फोर वन थ्री, यानी कि हमें जो है थ्री राउंड ऑफ रोप लेने के लिए one thousand four hundred and thirteen rupees खर्च करने पड़ेंगे। तो बच्चों यहाँ पर हो जाती है हमारी वीडियो खत्म। इन केस आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कीजिए, मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। Thank you very much and all the best for your exams. Have a nice day.